हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम डियर कैंडिडेट्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। बात करनी है bachelor degree program University of Sindh Jamshoro for the academic year 2022। सबसे पहले registration, challan upload, personal information, entry test, qualification, choose category and choose degree program and complete form. तो आज बात करेंगे एडमिशन फॉर्म स्टेटस के हवाले से। बहुत सारे कैंडिडेट्स इस बात से भी परेशान हैं जो मैंने सोचा है, मैंने देखा है, कमेंट्स भी देखी हैं। तो फॉर्म उनका इन प्रोसेस में आ रहा है, इन ड्राफ्ट में आ रहा है और मैं आज बताऊंगा आप लोगों को कि ड्राफ्ट, इन रिव्यू और उसके बाद इन प्रोसेस का क्या मकसद होता है। तो सबसे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोग हमारा चैनल पे न्यू हैं या चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, वो बिल्कुल फ्री है और आ, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह की अपडेट जो है बआसानी आप लोग ले सकें। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस अकेडमी में आके अपना हिस्सा लें। और मैं इंशाल्लाह एक अनाउंसमेंट भी करूँगा, स्कॉलरशिप भी मैं ख़ुद हमने सोचा है अकेडमी की तरफ से, आप कैंडिडेट्स को टेस्ट लेंगे मुख्तलिफ़ जॉब्स के हवाले से, मुख्तलिफ़ पैटर्न है तो अनाउंसमेंट भी करेंगे जॉब्स के हवाले से। आइंदा इंशाल्लाह हम कोशिश बड़ी कर रहे हैं कि हम बड़े से बड़े प्रोजेक्ट लेके आएँ। स्टार्टिंग जो है वो छोटे प्रोजेक्ट से करेंगे, बहरहाल वो अलग बात है, वीडियो बनाऊँगा इंशाल्लाह, आपका साथ रहा तो। अच्छा जी, जिनका फॉर्म इन प्रोसेस में है उसका सिंपल और वाज़ेह ये मकसद होता है कि जब आप लोगों ने फॉर्म पूरा सबमिट कर दिया है, उसमें जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं अभी वो प्रोसेस में है कि अब आपकी चेक होंगी। बात को क्लियर और गौर से समझें, ठीक है। तो प्रोसेस का क्या मकसद है, अभी भाई कंटिन्यूसली वो काम जो है वो आपका पेंडिंग में है, प्रोसेस में है, ताकि वो चीज़ आपकी जब क्लियर हो जाएगी तो ड्राफ्ट में जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा कि अगर आपके फॉर्म में कोई बाय चांस अगर मिस्टेक आ भी गई है तो वो क्या करेंगे, वहाँ पे एक रिव्यू देंगे अब के भाई आपका फॉर्म जो है वो इन रिव्यू में आ रहा है। तो कभी-कभी क्या होता है, वो चीज़ वो ख़ुद यूनिवर्सिटी वाले ख़ुद मंगवाते हैं कि भाई उधर आके वो चीज़ दे के जाओ। पहली तो ये शर्त है, मैं सही बता रहा हूँ, जो पिछले ईयर जो हुआ था, जो कैंडिडेट्स गए थे वहाँ पे, भाई इन रिव्यू आ रहा है, वो बोल रहे हैं कि यूनिवर्सिटी ए सी टू में जाओ और वहाँ के वहाँ पे सबमिट करवा के और क्लियर करवा के जाओ कि भाई क्या मसला है, ठीक है। पहली ये बात। दूसरी ये बात, अगर वो काम कहते हैं या फिर कोई अपडेट एडिट वाला देते हैं फॉर्म में तो वहाँ पे कर सकते हो, अदरवाइज़ वो डेट देते हैं या फिर उस डेट में आप लोगों को क्लियर करवाना है या फिर मसला हो जाएगा। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि मैंने आप लोगों को हर एक बात पे अपडेट करना है, हर एक बात, हर एक फ्यूचर के हवाले से, हर एक चीज़, हर एक पॉइंट पे, ताकि आप लोग समझें।
और जो मैंने नंबर्स और मेल दिया है उसको आ, मेल करें, ठीक है, इशू बताएँ। अगर रिप्लाई किसी का आ गया है तो काइंडली मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि क्या मसला है। तो उसके बाद चालान ये भी अगर किसी ने ज़ाहिर सी बात है दे दिया है, सबमिट कर दिया है और फ़ोटो प्रोफाइल वगैरह है और एडिशनल डॉक्यूमेंट्स जो भी हैं, तो सारे के सारे जब तक ये वेरीफाइड नहीं होते तब तक लिस्ट को नहीं लगाएंगे, ठीक है। और merit list के हवाले से भी आप लोगों को बता दें कि भाई इंशाल्लाह जब ये पूरा प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा उसके 10 दिन बाद फाइनली रिज़ल्ट अनाउंस करेंगे। अब जो है आज तारीख़ है 26 मेरे ख्याल से, सो इंशाल्लाह ये तकरीबन 10 दिन में, 10 दिन के बाद इंशाल्लाह मेरे ख़्याल से लिस्ट जो है वो अनाउंस जनवरी में करेंगे, फर्स्ट वीक में। तो देखते हैं आ, जिसका हाई स्कोर है उसका पहले नाम आएगा और सीपीएन के हवाले से मार्कशीट जिनकी आ गई है, जिसने अपलोड कर दी है, ठीक है। तो जल्द से जल्द अपना सेटअप करें। आपके पास डेट है, आपके पास डेट है तो आप लोग वहाँ पे जिसने फॉर्म सबमिट नहीं किया तो पूरा वो सबमिट करें। अगर किसी का कोई प्रोफाइल में कोई अगर इशू है तो वो मुझे बताएं, देखते हैं कि भाई उस इशू का जो सॉल्यूशन है वो क्या बनता है। तो जो और भी एडिशनल फ़ी इंफॉर्मेशन है, फॉर्म इंफॉर्मेशन होती है, चालान है और उसके बाद एडमिट कार्ड, ठीक है, और टेस्ट स्कोर वगैरह, ये तो पूरा अगर किसी का कोई भी पेंडिंग में है वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में पता है चला पता चले कि भाई कितने कैंडिडेट्स हैं हमारे पास जिनका ये मसला है। और उसके बाद जितने कैंडिडेट्स जिनका वेरीफाइड हो चुका है तो काइंडली वो भी कमेंट कमेंट करके मुझे बता दें, ठीक है। अगर किसी का इन रिव्यू आ रहा है तो वो भी मुझे बता दें। पहले तो उनको कमेंट करें ऑफिशियल वेबसाइट पे, उनका वेबसाइट आपके सामने आ, आता है वहाँ पे पोर्टल पे, ठीक है, मेल आता है तो वहाँ पे उनको बता दें कि भाई इन रिव्यू आ रहा है, ठीक है। अगर वो कहते हैं मेल का रिप्लाई करते हैं तो आप लोगों को वहाँ पे जाना होता है, या फिर वो कहते हैं भाई यहाँ पे अपलोड कर दो, तो ऐसा भी सीन होता है कभी कभी, अदरवाइज़ वहाँ पे आप लोगों को जाना पड़ता है। तो यहाँ से अब बहुत सारे कैंडिडेट्स पंजाब से पंजाब से भी हैं, पंजाब प्रोविंस से, तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ वो कमेंट करके मुझे बता दें कि भाई हम पंजाब प्रोविंस से हैं, मतलब सिंध से नहीं है, सिंध से बाहर जो दूसरे प्रोविंस है, बलूचिस्तान से भी मेरे ख्याल से एक दो कैंडिडेट्स थे और पंजाब से भी हैं। सो पंजाब वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं उनका जो भी मसला है वो हमारे भाई हैं, सब हमारे व्यूअर्स भाई हैं, सब भाई बहन। तो मुझे इतना ज़रूर बताएं कि जो भी मसला है, इशू है, अभी तक जिनका वेरीफाइड है, वेरीफाइड नहीं हुआ वो भी कमेंट करके बताएंगे। जो पंजाब से हैं वो भी कमेंट करके बताएंगे भाई हम पंजाब से हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह आगे चल के बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देंगे और मेरिट के मेरिट के हवाले से भी इंशाल्लाह आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे। और अगर कोई यूनिवर्सिटी में इशू होता है या फिर वही कोई कोई और मसले होते हैं तो कोशिश करते हैं फ़िनांशियली भी, या फिर ऐसे कुछ सीन होते हैं तो देखते हैं क्या होगा। बहरहाल सो अपडेट करनी थी आप लोगों के साथ।
के स्टेटस के हवाले से और merit list के हवाले से। सो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक आप लोगों को गाइड किया है, जिनका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो वेल एंड गुड, वो हमारी खुशी है। जिनका नहीं हुआ वो कोशिश करें, हम भी कोशिश करते हैं ताकि उनके लिए वीडियो को, कोई ना कोई वीडियो बना दें। अगर किसी को आ, किसी भी चीज़ पे वीडियो बनवाना है तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि भाई इस चीज़ पे वीडियो बना दें। तो एक दो कैंडिडेट्स ने पहले भी कहा था शायद किसी टॉपिक पे, मुझे याद नहीं आ रहा। अगर कोई ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन पे जिनका वो वो सोच रहे हैं कि भाई इस पे वीडियो बनाया जाए तो काइंडली मुझसे बोला करें। मैं आपका गाइडेंस हूँ, आपका दोस्त, आपका साथी हूँ। जिसको भी जिस चीज़ पे वीडियो बनवाना है तो काइंडली वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि भाई आ, सर या गाइडेंस इस पे आप वीडियो बना दें, एक दो वीडियो बना दें इस पे या उस पे, कोई भी ऐसी चीज़ एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन के हवाले से जिसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स परेशान हैं, ऐसी चीज़ बताएं जिसमें लोगों का वो फ़ायदा हो सके और लोग जो हैं वो इंफॉर्मेटिव हो सकें। So keep support Ilm-E-Sadiq Academy YouTube channel.